हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं dr arpana. एक बार फिर से स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने चैनल में। दोस्तों, इस चैनल में हम लोग बात करते हैं कि कैसे homeopathic मेडिसिन्स हमें अलग अलग मेडिकल कंडीशंस में, अलग अलग बीमारियों में मदद कर सकती है। और दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे homeopathy की एक medicine डोलिकॉस के बारे में। जानेंगे क्या होते हैं डोलिकॉस के यूजेज, किन कंडीशन में हम डोलिकॉस को यूज़ कर सकते हैं, और इसके साथ आप लोग लाइव चैटिंग के माध्यम से अपने सवाल, अपने क्वेश्चंस मेरे से पूछ सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगी आप लोगों को मदद करने की। अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को अवश्य प्रेस कर दें ताकि आप अपडेटेड रहें। मैं जो भी इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ आप उसे मिस नहीं करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक डोलिकॉस homeopathic medicine. जानते हैं डोलिकॉस प्रूरेंसिस दवा के बारे में, इसको हम किन मेडिकल कंडीशंस में यूज कर सकते हैं, कैसे यूज कर सकते हैं और क्या होते हैं इसके यूजेज। तो दोस्तों, ये जो डोलिकॉस homeopathy की दवाइयाँ हैं, homeopathy की दवाई है, ये स्किन और लिवर कंप्लेंट्स, इन दोनों में बेहद ही ये उपयोगी है। homeopathy में हम कई बारी दवाओं को साइड के हिसाब से भी हम इनको जानते हैं, जैसे कोई दवा लेफ्ट में ज़्यादा बेटर काम करती है, कोई राइट साइड में ज़्यादा बेटर काम करती है। डोलिकॉस एक राइट साइडेड medicine है, तो इसका जो एक्शन है वो लिवर में भी बहुत अच्छा है और साथ ही साथ स्किन कंप्लेंट्स के लिए ये बेहद ही यूजफुल medicine है। डोलिकॉस के बारे में जब हम आ, सोचते हैं तो सबसे पहला सिम्टम जो ध्यान में आता है वो है, है खारिश, इचिंग। तो Dolichos is a very good medicine for intense itching. बहुत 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 ज़्यादा खारिश के लिए डोलिकॉस एक बेहद अच्छी medicine है। खारिश होती है पर कहीं पे कोई इरप्शंस नहीं है। कई बार क्या होता है कि जैसे हम अर्टिकेरिया में देखते हैं, जैसे छपाकी में देखते हैं, खारिश होती है और स्किन थोड़ी सी उभरी हुई सी हो जाती है और इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा इचिंग रहती है, रेडनेस रहती है। पर डोलिकॉस में क्या है, इचिंग बहुत ज़्यादा है, इंटेंस इचिंग है, पर वो अर्टिकेरियल इचिंग में जो रैशेस बनते हैं वो रैश नहीं है। So it is having intense itching but without the eruption, किसी तरह का कोई इरप्शन नहीं है। ये हम देखते हैं कई बारी एज के साथ साथ, उम्र हो गई उसके साथ साथ स्किन में कोलेजन की कमी होने की वजह से या स्किन में कोई डेफिशिएंसी के वजह से अगर इचिंग हो रही हो, सेनाइल प्रूराइटिस यानी एज के साथ साथ इचिंग की प्रॉब्लम होना, तो इसमें भी डोलिकॉस medicine बेहद हेल्पफुल है।
कई बार हम क्या देखते हैं, नर्वसनेस से या ऐसा बोले कि जब एकदम एक्साइटेड होते हैं तो इचिंग हो जाती है। केवल एक्साइटेड ही नहीं, एकदम से अगर परेशान है तभी भी इचिंग हो रही है, एकदम गुस्सा आया तभी भी इचिंग का एक बाउट आता है। तो इस तरह के जो नर्वस सेंसिबिलिटी है या नर्वस सेंसिटिवनेस है, उसके साथ साथ इचिंग हो रही है, तो इसमें भी डोलिकॉस के बारे में हम सोच सकते हैं। हेमरॉइड्स, हेमरॉइड्स में अगेन इचिंग होना, तो इचिंग एक बहुत ही प्रोमिनेंट सिम्टम है डोलिकॉस का। डोलिकॉस में हम देखते हैं थ्रोट कंप्लेंट्स, थ्रोट में दर्द होना, गले में दर्द होना और ऐसा लगना जैसे कि कुछ कांटा चुभ गया हो गले में, राइट साइड में, ऐसी सेंसेशन होती है। गम्स में पेन होना, जो गम्स है, मसूड़े हैं, उनमें दर्द होना, ऐसा भी हो सकता है। कई बारी कॉन्स्टिपेशन, और कॉन्स्टिपेशन के साथ बहुत ज़्यादा गैस बनना, एकदम एब्डोमेन एकदम से ब्लोटेड होना, तो पेट फूला हुआ है, कॉन्स्टिपेशन है, इसके वजह से हेमरॉइड्स हो गया है और हेमरॉइड्स में बहुत ज़्यादा इचिंग है। तो ये सारी जो कंप्लेन है, कॉन्स्टिपेशन, ब्लोटिंग, कॉन्स्टिपेशन की वजह से हेमरॉइड्स होना एंड उसके साथ साथ इचिंग उसमें बहुत हो रही है, खारिश बहुत हो रही है, तो भी हम डोलिकॉस के बारे में सोच सकते हैं। तो इचिंग, इसके साथ साथ कोई रैश नहीं है, कोई इरप्शन नहीं है, ये एक बहुत ही प्रोमिनेंट सिम्टम होता है डोलिकॉस का। कई बार हम देखते हैं बॉडी में अगर लिवर एंजाइम्स की जो मात्रा है वो बढ़ जाती है, so that can also give rise to itching. तो जॉन्डिस में इचिंग अगर हो रहा हो स्किन में, उसमें भी हम डोलिकोस के बारे में सोच सकते हैं। रात को जो इचिंग है वो ज़्यादा होती है, हर्पिस जोस्टर के केसेस में भी हम डोलिकॉस के बारे में सोच सकते हैं, which is again जो एग्रावेशन होगा वो रात को होगा, इचिंग बहुत ज़्यादा होगी, कंप्लेन रात को बढ़ेगी, राइट साइड की कंप्लेन ज़्यादा होती है और ऐसा लगता है बस उसको स्क्रैच करते रहो, बहुत ज़्यादा इचिंग करते रहो, पर रिलीफ ही नहीं मिलता है। डोलिकॉस को हम जनरली लोअर पोटेंसी में हम देते हैं, इचिंग से रिलीफ medicine हम कह सकते हैं फॉर इचिंग। तो कभी भी अगर इचिंग या खारिश की समस्या हो, साथ में लिवर एंजाइम्स बॉडी में बढ़े हुए हो, जॉन्डिस के साथ इचिंग का प्रॉब्लम हो रहा हो, या कॉन्स्टिपेशन है, हेमरॉइड्स में इचिंग हो रहा हो, तो ऐसे में भी जो डोलिकॉस medicine है इसके बारे में हम लोग सोच सकते हैं, डोलिकॉस medicine को हम कंसिडर कर सकते हैं। तो अगर क्लिनिकल इंडिकेशंस की हम बात करें डोलिकॉस की, ये स्किन और लिवर कंप्लेंट्स के लिए अच्छा है, गम्स में अगर इचिंग है उसके लिए अच्छा है, अगर थ्रोट में, गले में दर्द हो रहा है, राइट साइड में प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, ऐसा लग रहा है कांटा चुभा हुआ है, तो भी हम डोलिकॉस के बारे में सोच सकते हैं।
Jaundice related या जॉन्डिस के वजह से जो बॉडी में इचिंग है उसमें भी हम इसके बारे में सोच सकते हैं। कॉन्स्टिपेशन के वजह से पेट में एक फूलापन है, ब्लोटिंग है, तो ब्लोटिंग को कम करने में, गैस को रिलीज करने में भी डोलिकॉस medicine आपको मदद कर सकती है। Itching complaints in which there will be no eruptions, तो कोई जो इरप्शंस है वो नहीं होंगे, किसी तरह के इरप्शन स्किन में नहीं होंगे, पर बहुत ज़्यादा इचिंग होगा तो डोलिकॉस medicine मदद कर सकती है। कई बारी जो हेमरॉइड्स या कॉन्स्टिपेशन को भी रिलीव कर सकती है, स्टूल पासेज में भी डोलिकॉस medicine मदद कर सकती है। तो ओवरऑल बहुत बड़ी medicine ये नहीं है, छोटी सी हमारी दवा है, बट इसके जो इंडिकेशंस है एंड स्पेशली इचिंग में ये एक इतनी अच्छी medicine है। So it is like like an indispensable medicine for itching complaint, for the symptoms of pruritus, for the symptoms of senile pruritus. So friends, today we are discussing about the homeopathic medicine Dolichos, DOLICHOS PRURIENS, and this medicine is a very, very good medicine for complaints of itching. So we should consider Dolichos for two, com two uh, basic uh, complaints. One will be the skin complaints and another one will be the liver complaints. So in case of skin, uh, skin complaints, there will be itching, there will be intense itching, but there will be no eruptions. So itching without any kind of eruptions, without any kind of swelling, without any kind of redness or any other symptoms, but there will be itching, and the itching will be very, very intense. The itching will be more during the night time. It will aggravate from scratching. Scratching is not giving any relief, but again, you will feel like scratching the skin. There is so much of intense itching. Now, Dolichos can also be considered for itching in the aged or for senile pruritus. Now, uh, with aging, there are many changes in the skin, decrease in the collagen content. So that can also sometimes lead to symptoms of itching. And again, for complaints like this, Dolichos can help. It's a very good medicine for liver complaints, for indigestion, for bloating, constipation, and there can also be formation of hemorrhoids because of the straining during the stool time. As there is constipation, the person cannot evacuate the bowels properly, and because of the straining, there can be development of hemorrhoids, and again the hemorrhoids will be itching in nature. So there will be itching in the hemorrhoids. So itchy hemorrhoids will always uh, ask for the medicine Dolichos, or itching hemorrhoids will always get relief from the medicine Dolichos. So whenever we see skin complaints without eruptions, Dolichos. If there are some kind of liver derangement like jaundice or the liver enzymes are more in the blood, then the increased liver enzymes can also give rise to the symptoms of itching. Fatty liver with itching, we can think of the medicine Dolichos. Sometimes you it, it is possible that you are taking some medications and because of that you have developed this itching thing, or maybe uh, you are taking some medications for uh, the liver and it is giving rise to itching, or if the, you are suffering from jaundice and uh, the bilirubin levels, they are high in your body and you are getting the symptoms of itching as well, then this medicine Dolichos can help to relieve the itching. The complaints will always aggravate during the night time, and um, uh, also uh, you can think of the medicine Dolichos in case of herpes zoster. So any complaint which is uh, accompanied with intense itching without eruption, liver complaints, skin complaints, then you can think of the medicine Dolichos. A very wonderful medicine which can be used in lower potencies for relieving the itching. So um, that is all for the medicine Dolichos. I hope you have enjoyed this video about the homeopathic medicine Dolichos. Do not forget to share the video with your friends and your family. Do not forget to subscribe to the channel and stay tuned for more such informative videos. You can visit my YouTube channel, Doctor Arpana Samanta, or at the rate Doctor Arpana Samanta, and um, you will get a bunch of informative videos over there. If you wish to book an appointment with us, you can go to our website, doctor arpana dot com, and you can very easily book your appointment from there. If you want, you can also send a message in our office WhatsApp number, and uh, you should use only WhatsApp messaging, and the number is seven zero one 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 four zero zero two two. You can send a message through WhatsApp in this number, and uh, here also you will be provided with details for booking an appointment. So basically, booking an appointment with us is very easy. Just visit our website and you will get all the details over there. You can book appointment with us. It does not matter whether you are from India or abroad. You can book appointment with us from anywhere in the world, and uh, you can get benefited with the uh, innumerable benefits of homeopathy. Homeopathy is a very safe, effective, gentle system of medicine, and uh, it will always treat the disease from its root cause. It's a very holistic way of treatment. So you must try homeopathic medicines for your complaints and you are not going to regret it, right? All right, um, दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही. So that will be all for today. Always remember, when a healthy mind and a healthy body resides together, diseases disappear. दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। फिर से मिलेंगे एक और नए लाइव और एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, stay safe, stay healthy.